Jamia Millia Islamia University जो कि इंडिया की one of the top central universities में आती है, दिल्ली के अंदर ये यूनिवर्सिटी लोकेटेड है और यहाँ पे एडमिशन दो तरीके से होते हैं। जी हाँ, एक होता है इनका खुद का एंट्रेंस एग्जाम jmi cet और दूसरा होता है CUET। CUET के अंदर भी CUET UG के लिए अंडर ग्रेजुएट Courses में एडमिशन होता है, CUET PG के थ्रू उनके पीजी Courses में एडमिशन होता है। तो डिटेल में समझेंगे कब इसका Application फॉर्म आता है, कौन कौन से Courses ऑफर होते हैं, किस तरीके से एडमिशन आप लोगों का प्रोसेस यहाँ पे होता है और तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंटली हम placements के बारे में इस वीडियो में आज बात करने जा रहे हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। तो मैं जितनी भी डिटेल्स लूंगा सारी की सारी मैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से और इन्फॉर्मेशन बुलेटिन से लेकर दिखाऊंगा आप लोगों को, ताकि कोई मिसकम्युनिकेशन हमारे बीच में ना रहे। और लास्ट ईयर कुछ ऐसा हुआ कि स्टूडेंट्स शॉक हो गए, यानी कि पिछले साल जो इनका एडमिशन का प्रोसेस जब चल रहा था तो कुछ चेंजेस इन्होंने अपने सिलेबस के अंदर करे, उसके बारे में मैं आप लोगों को भी थोड़ा बहुत बताने वाला हूँ। तो देखिए, ये है Jamia Millia Islamia University की ऑफिशियल वेबसाइट। ये इनकी मेन वेबसाइट है जहाँ पे आपको इनके सारे के सारे इंसाइट्स मिलते हैं, प्रेस रिलीज और Courses की इन्फॉर्मेशन, एडमिशन की इन्फॉर्मेशन, ये सब आप लोगों को मिलता रहता है। लेकिन जब आप एडमिशन के लिए जाओगे तो उनकी दूसरी वेबसाइट पर आप लोगों को जाके सारी चीजें फॉलो करनी होती है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कौन कौन से Courses आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो पहले आप लोगों को यहाँ पे पीएचडी लेवल की जो है डिग्री मिल जाएगी, masters, PG diploma, bachelors, under graduates की डिग्री मिलती है, advance diploma, diploma and certificate. तो ये जो है Courses कुछ है जो कि Jamia Millia Islamia University ऑफर करता है। और अगर आप इनकी लिस्ट देखने जाओगे तो लिस्ट इतनी लंबी चौड़ी है, you name it and you get it. तो यहाँ पे जिस भी कोर्स को आप ढूंढ रहे हैं वो कोर्स आप लोगों के लिए यहाँ पे अवेलेबल है। तो आपको करना क्या है, जिस भी कोर्स में आप अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में बता दो आप किस कोर्स में अप्लाई कर रहे हो, मैं पूरी कोशिश करूंगा उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। मीनवाइल आप लोग बस Courses देखिए, बीटेक भी अवेलेबल है, इंटीग्रेटेड लॉ भी है, एमबीए भी होता है, बीसीए यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, BBA B.Com ऑनर्स अवेलेबल है, होटल मैनेजमेंट कोर्स अवेलेबल है, bachelor of tourism and travel management भी यहाँ पे अवेलेबल है और सर्टिफिकेट्स, और Jamia Millia Islamia University का अपना एक स्कूल भी है, उसके लिए भी एंट्रेंस एग्जाम होता है। तो ये बेसिकली इनकी Courses है जो मैंने अभी आपको इनकी लिस्ट पे, वेबसाइट की लिस्ट पे दिखा दिया है। अब बात कर लेते हैं डिपार्टमेंट्स के बारे में और कुछ न्यू Courses जो यहाँ पे इंट्रोड्यूस हुए हैं, जैसे कि MTech data science, MTech solid state technology, AIML, MSc, BTech में ये ब्रांचेस कुछ इस साल जो है ऐड हुई थी, 2024 के बारे में बात हो रही है, 2025 का जो है पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन बुलेटिन नहीं आया। मैं जितने भी इन्फॉर्मेशन अभी कवर करने की कोशिश करूंगा सारे की सारी अप टू डेट के हिसाब से बताऊंगा, लेकिन 2025 के अंदर कोई चेंजेस होता है तो उसके लिए भी आप चैनल के साथ बने रहिए। जितनी भी अभी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दिखा रहा हूँ 2024 के इन्फॉर्मेशन बुलेटिन के अकॉर्डिंग जो है दिखा रहा हूँ। मेजरली चेंजेस नहीं आते हैं, चेंजेस आएगा तो मैं आप लोगों को जरूर उसके बारे में भी अपडेट करूंगा। और अभी ये मत सोचना कि मैं सिर्फ आपको भी स्टैट्स दिखा रहा हूँ, Courses दिखा रहा हूँ, इसमें आपका कोर्स नहीं है। हर चीज सुनो, ठीक है, बाद में आप लोगों को सारी चीजें रिलेट होती हुई दिखेंगी, आपके कोर्स के अकॉर्डिंग भी मैं सारी बातें यहाँ पे कर रहा हूँ। मीनवाइल हम समझ के चलते हैं कि आपका कोर्स हम डिस्कस कर चुके हैं, अब आगे का Admission Process समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे आप लोगों का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी काफी बड़ा रहता है। कैंपस यहाँ पे डिपार्टमेंट 44 देखने को मिलेंगे, सेंटर 30 है सेवन स्कूल्स है एंड फैकल्टीज यहाँ पे डिपार्टमेंट जो है इलेवन है। तो इस तरीके से इन्होंने प्रॉपर यहाँ पे स्टेट्स दिखाया हुआ है। एनआईआरएफ रैंकिंग के बारे में बात करें तो Jamia Millia Islamia university third number पे स्टैंड करती है ऑल ओवर इंडिया के अंदर। तो ये भी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है यूनिवर्सिटी का और रेगुलरली जो है थर्ड नंबर पे ही यूनिवर्सिटी टॉप थ्री में अपना नाम मेंटेन कर रही है। अब जब हम बात करते हैं एडमिशन के लिए तो सबसे पहले आपको यहाँ पे Application फॉर्म फिल करना पड़ेगा। Application फॉर्म के लिए इनकी जो वेबसाइट है वो है J M I dot you can apply dot com, जिसपे आप लोगों को इनका Application फॉर्म मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को साइन इन करना होगा। प्रॉपर Application फॉर्म किस तरीके से फिल करा जाता है मैं आपको उसके बारे में भी बताऊंगा जब इनका Application फॉर्म आउट हो जाएगा। Application फॉर्म इस इन्फॉर्मेशन के हिसाब से हम कोशिश करेंगे समझने की। मैं 2024 का आपको दिखा रहा हूँ और इसके अकॉर्डिंग हम लोग बहुत सारा आइडिया लगा सकते हैं 2025 के लिए। तो आप लोगों का जो Application फॉर्म है वो हर साल जो है फरवरी एंड में आ जाता है या फिर मार्च के फर्स्ट वीक में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो Application फॉर्म आप लोगों का मोस्ट प्रोबेबली इस साल भी 2025 के अंदर फरवरी एंड में या फिर फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में आपको देखने को मिल जाएगा। प्रोस्पेक्टस Application फॉर्म आप लोगों का जो है आ जाता है। इसके बाद आपका जो है लास्ट डेट है Application फॉर्म की, उसके बाद करेक्शन विंडो को आपको टाइम मिलेगा। देन उसके बाद आप लोगों का entrance exam Jamia Millia Islamia conduct करवाता है। लेकिन फॉर द पर्टिकुलर Courses यहाँ पे एडमिशन एनएलटी के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन होता है, यानी कि नेशनल लेवल टेस्ट के बेसिस पे होता है। जैसे कि बीटेक के अंदर जेईई मेंस एंड बीआर्क में नाटा एंड सीयूटी के स्कोर के बेसिस पे भी यहाँ पे एडमिशन होता है। लाइकवाइज यहाँ पे एमबीबीएस कोर्स भी है, उसके लिए आपको नीट के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन मिलेगा। तो इन चीजों को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। जिस भी कोर्स में एडमिशन ले रहे हो उसके ऊपर आपको रिसर्च जरूर करनी पड़ेगी अपनी साइड से। अब Application फॉर्म के बारे में बात कर लेते हैं। फॉर these Courses आप लोगों की जो Fees लगने वाली है वो सात सौ रुपए पर Application फॉर्म के हिसाब से है। All other facilities apart from these courses BTech BArch के लिए आपकी साढ़े पांच सौ रुपए की Application फॉर्म Fees जो है यहाँ पे Courses की लगने वाली है। अब Courses के Fees स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं तो बहुत ही नॉमिनल सी Fees स्ट्रक्चर है, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव देखने को मिलेगा। सेंट्रल यूनिवर्सिटी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर आप लोगों को चीज़ देखने को मिलेगी नोटेबली कि भाई बहुत सारी यूनिवर्सिटी जो आज की डेट में प्रोफेशनल कोर्स भी ऑफर कर रही है उनकी Fees भी अंडर टेन थाउजेंड आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो लाइक वाइज जामिया में भी आप देखोगे मोस्ट ऑफ द Courses की Fees जो है ईयरली अगर हम बात करते हैं तो टेन थाउजेंड के अंडर अंडर में ही आ रही है। तो ये पर ईयर की Fees है जो आप राइट साइड में देख रहे हैं यहाँ पे, और ये जो Fees है ये जो आप लोगों के यहाँ पे सेमेस्टर मेंशन करे गए हैं। अब मैं सेमेस्टर का भी एक चीज़ आप लोगों को समझा देता हूँ कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अकॉर्डिंग जामिया के अंदर बहुत सारे Courses जो है यूजी Courses थे उनको अब कर दिया गया है फोर ईयर्स का, तो वो फोर ईयर्स के आप लोगों के जो है कोर्स बन जाएंगे। तो ये है आप लोगों का Fees स्ट्रक्चर जो कि आप लोगों को देखने को मिल रहा है। मोस्टली Courses में कितना है टेन थाउजेंड के अंडर में, लेकिन जहाँ पे सेल्फ फाइनेंस Courses के बारे में बात होती है उनका Fees स्ट्रक्चर थोड़ा सा आप लोगों को स्लाइटली हायर देखने को मिलेगा। जैसे कि बीकॉम ऑनर्स इनका एक तो रेगुलर होगा और सेल्फ फाइनेंस जो होता है उसका प्रोग्राम की Fees यहाँ पे बढ़ जाती है। लाइक वाइज यहाँ पे आप देखेंगे एक कोर्स हमने अभी और देखा था सेल्फ फाइनेंस यहाँ पे भी लिखा होगा, उस कोर्स की Fees जो है ज़्यादा होगी। जैसे कि यहाँ पे advance diploma in counselling psychology self finance है तो यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड इसका Fees स्ट्रक्चर है। तो इस तरीके से आपको देख लेना है कि इस कोर्स में आप अप्लाई कर रहे हो। अब बात करते हैं इसके Admission Process के बारे में, जिससे आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो देखिए Jamia Millia Islamia University सबसे पहले अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाता है। उसके बाद कुछ Courses इनके ऐसे जिनके अंदर ये सीयूटी के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन लेता है और कुछ Courses में आपका जेईई मेंस के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन होगा। कुछ Courses में नहीं, मतलब बीटेक में जेईई मेंस के बेसिस पे होगा और बीआर्क के अंदर नाटा होगा। एमबीबीएस के लिए, बीडीएस के लिए इनका नीट का जो है स्कोर यूनिवर्सिटी कंसिडर करती है। अभी यहाँ पे मेरे को बीडीएस ही दिख रहा है, एमबीबीएस नहीं दिख रहा, तो ये चीज़ आप देख लेना। एंट्रेंस एग्जाम जब आपका कोई भी कंडक्ट होगा, यानी कि आपने जैसे कि BBA B.Com में अप्लाई करा है एडमिशन के लिए, तो आपको एंट्रेंस एग्जाम का एक मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी फुलफिल करना होगा, मिनिमम जो है क्राइटेरिया फुलफिल करना होगा। और आपको कोर्स की जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी देख लेना है कि किस कोर्स में क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जैसे कि आप अप्लाई कर रहे हैं एमसीए के लिए तो आपको उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करनी होगी, एमबीए में कर रहे हैं तो उसकी भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करना होगा आपको। अब यहाँ पे आप देखेंगे थर्टी परसेंट मार्क्स जो है डिस्क्रिप्टिव पार्ट में आपका आना चाहिए। अगर आपके एंट्रेंस एग्जाम के अंदर डिस्क्रिप्टिव पार्ट आ रहा है, यानी कि पार्ट ए होता है और पार्ट बी होता है। अब ये जो पार्ट ए पार्ट बी है ना, सभी एंट्रेंस एग्जाम में नहीं है, most of the entrance exams के अंदर आपको ये पार्ट ए नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन जिनमें है उसमें आपके डिस्क्रिप्टिव पार्ट के अंदर थर्टी परसेंट मार्क्स आपको मिनिमम स्कोर करना पड़ेगा। और जहां पे सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव आ रहा है तो ऑब्जेक्टिव के अंदर आपको 0.25 का जो है आपका नेगेटिव मार्किंग होगा, हर एक करेक्ट आंसर पे आपको वन मार्क मिलेगा और उसके अंदर भी आपके 15% मार्क्स जो है ऑब्जेक्टिव के अंदर आने चाहिए। अगर आप वो 15% नहीं क्वालिफाई कर रहे हैं एंट्रेंस एग्जाम का, तो आपका नाम जो है शॉर्टलिस्ट नहीं होता फॉर फर्दर एडमिशन प्रोसेस। अब किसी किसी में एडमिशन होता है, किसी में इंटरव्यू लिया जाता है डायरेक्टली, तो अभी ऐसा कुछ नहीं है कि इंटरव्यू आपका होगा ही होगा हर एक कोर्स के अंदर। वो किसी किसी कोर्स में इंटरव्यू जो है Jamia Millia Islamia University अगर उनको रिक्वायरमेंट लगती है तो वो कंडक्ट करते हैं, बाकी ऐसा कुछ नहीं है। तो ये आप लोगों का जो है एडमिशन का क्राइटेरिया एंट्रेंस एग्जाम का। अब किस कोर्स में एंट्रेंस एग्जाम लिया जाता है इसको लेकर अगर आप कोई परेशानी है आपको, तो देखिए Jamia Millia Islamia University का ये है एंट्रेंस एग्जाम सिलेबस का पेज। अब यहाँ पे जिन भी Courses में Jamia Millia Islamia University entrance exam अपना कंडक्ट करवा रहा है उनके लिए उन्होंने प्रॉपर यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप यहाँ से उनका सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। और एक चीज और मैं आपको बता देता हूँ, सिलेबस जरूर चेकआउट कर लेना। पिछले साल एंड मोमेंट पे एंट्रेंस एग्जाम के सिलेबस के अंदर चेंजेस करे गए हैं, तो आप लोगों को इस साल भी जब आप अपने एडमिशन के लिए अप्लाई करेंगे तो अपने देख लेना है कि भैया मेरा जो एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस है उसके अंदर चेंजेस आए हैं या नहीं आए हैं, कहीं आपको बाद में प्रॉब्लम हो तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ पहले ही अपना एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस जरूर देख लेना। Jamia Millia Islamia University के एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करने के लिए आप Higher Education के साथ जुड़ के अपने एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं, जिसमें हम आप लोगों को डेली लाइव क्लासेस के थ्रू Jamia Millia Islamia University की एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करा रहे हैं। और यहाँ पे अभी एक स्पेशल डिस्काउंट आप लोगों के लिए चल रहा है, जैसे आप अपना कूपन अप्लाई करते हैं तो ये आप लोगों की Fees होती है, जो टोटल हमारे कोर्स की Fees होती है। टिल दी एंट्रेंस एग्जाम आप लोगों के साथ रहता है कोर्स। जितने भी हम नए बैचेस बनाते हैं उनमें हम आपको कंसिस्टेंटली ऐड करते रहते हैं। तो जेएमआई में जिस भी कोर्स में हम अप्लाई कर रहे हैं एक बार चैट सेक्शन में जाके हमसे बात कर लेना। आप जिस भी कोर्स के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं हमसे जुड़ के अपने कोर्स के बारे में बेहतर जानकारी ले सकते हैं, एडमिशन के प्रोसेस को और डिटेल में समझ सकते हैं। कोई भी डाउट कंफ्यूजन है Higher Education की Application पे आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मिल जाएगा। और अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस भी ढूंढना है तो उसमें भी हम आप लोगों को प्रॉपर जो है हेल्प करते हैं। तो मेक श्योर कि Higher Education की Application आप अभी डाउनलोड कर लो अगर आप इस साल जामिया में एडमिशन लेने वाले हो, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो ये हो गया आप लोगों का एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस और उसकी प्रिपरेशन के बारे में बात। अब बात कर लेते हैं आगे की थोड़ी सी, जिसमें हम बात करेंगे इनके माइनॉरिटीज के बारे में। तो मुस्लिम माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट है Jamia Millia Islamia University, तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट सीट जो है मुस्लिम कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व्ड है, जिसके अंदर भी थर्टी परसेंट जो है हर एक कोर्स के अंदर मुस्लिम स्टूडेंट्स के लिए होती है।
10% मुस्लिम वुमेन्स के लिए होती है, 10% मुस्लिम ओबीसी स्टूडेंट्स के लिए होती है। तो ये जो है रिजर्वेशन पॉलिसी यूनिवर्सिटी की रहती है, 50% seats are reserve for Muslim candidates, जिसके अंदर भी उन्होंने जो है डिवीजन करा है। इसके अलावा स्पोर्ट्स कोटा होता है, पर्सनल डिसेबिलिटी का सुपर न्यूमरी सीट होती है आप लोगों की, और कश्मीरी माइग्रेंट्स के लिए भी यहाँ पे जो सीट्स अवेलेबल होती है, तो इनमें आप जो है चेकआउट कर सकते हैं। रिजर्वेशन की सारी डिटेल्स आप लोगों को इनके ब्रोशर में मिल जाती है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं जामिया के अंदर कौन से Courses के अंदर आपको सीयूटी के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन मिलेगा। सबसे पहले बात करेंगे यूजी Courses के बारे में। तो यहाँ पे आपको B honours in Hindi, B honours in Sanskrit, French, francophone studies, तो जितने भी Courses आपको यहाँ पे दिख रहे हैं इस सभी Courses के अंदर Jamia will consider admission through CUET score. तो ये Courses है, ध्यान रखना आपको इन Courses में एडमिशन लेने के लिए आपको पर्टिकुलर ये डोमेन के अंदर एंट्रेंस एग्जाम अपना देना पड़ेगा। For BA honours in Korean language आपको जनरल टेस्ट देना पड़ेगा, पर्शियन के लिए जनरल टेस्ट है, बाकी सबके अंदर यहाँ पर डोमेन्स की रिक्वायरमेंट रखी गई है। लाइकवाइज सीयूटी पीजी के बारे में बात करें तो सीयूटी पीजी के अंदर भी इनके कुछ Courses जिनके अंदर आपको एग्जाम देना पड़ेगा। पांच ऐसे Courses हैं जिनके अंदर आपको जो है यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए सीयूटी पीजी के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन मिलेगा। तो ये Courses है, ध्यान से देख लेना, क्या पता आप जिस कोर्स में एडमिशन कर रहे हो उसका एंट्रेंस एग्जाम ना होता हो, सीयूटी के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन होता हो। तो इट्स टोटली योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप जामिया में होने वाले Admission Process को अच्छे से डिटेल में समझे, एक एक कोर्स के बारे में, जिस कोर्स के बारे में आप जानना चाहते हो उसके बारे में जरूर कमेंट सेक्शन में मेरे को बताना। अब बात कर लेते हैं placements के बारे में। तो placements का जो स्टैट्स है इन्होंने 2022-23 का जो है प्रॉपरली मेंशन करा हुआ है, जिसमें इन्होंने एक हाईएस्ट पैकेज के बारे में बताया है। तो हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे गया है 15 to 20 lakh per annum 10% students को मिला है, 5 लाख पर एनम जो है यहाँ पे 25% स्टूडेंट्स को मिला है, 5 to 10 lakh per annum 45% students को मिला है। तो पैकेज वाइज इन्होंने एक परसेंटेज यहाँ पे मेंशन कर दिया है। सेक्टर्स के बारे में बात करें तो मेजरली जो placements हुई है जामिया के अंदर वो आईटी सेक्टर के अंदर हुए। तो आईटी रिलेटेड जितने भी Courses हैं उनका 40% वेटेज रहता है इनके एनुअल placements के अंदर। मैनेजमेंट के अंदर 20% है, जर्नलिज्म के अंदर 5%, अदर्स के अंदर 27% है। मेजरली जो placements हो रही है यूजी Courses के बारे में बात कर रहे हैं हम जब, तो वो आईटी Courses में हो रही है। मास्टर्स Courses में मेजरली जो आप लोगों की हो रही है वो फाइनेंस के अंदर हो रही है, देन मैनेजमेंट, जर्नलिज्म के अंदर 20% है, अदर्स के अंदर 30% है। वो ओवरऑल सारे Courses के लेके बताते हैं। और पैकेजेस के बारे में बात करें तो यहाँ पे भी आप लोगों को 15 टू 20 लाख पर एनम तक का जो पैकेज मिल रहा है 10% स्टूडेंट्स को ओवरऑल स्ट्रेंथ के अंदर, एंड 5 लाख पर एनम का 40% स्टूडेंट्स को मिल रहा है। तो एक तरीके से बोल सकते हैं कि एवरेज पैकेज आपको यहाँ पे 5 लाख पर एनम तक का मिल जाएगा। सेम इन केस ऑफ हम अंडर ग्रेजुएट Courses के बारे में बात करें, जो आईटी वाले स्टूडेंट है उनकी तो प्लेसमेंट अच्छी जा ही रही है यहाँ पे। ऑन एन एवरेज आप लोगों को 4 टू 5 लाख के बीच में जो है सैलरी पैकेज यहाँ पे मिल सकता है। तो ये प्रॉपर जो है इन्होंने मेंशन करा है अपने स्टेट्स के बारे में। तो ये थी Jamia Millia Islamia University की placements, courses, admission process through CUET, through entrance exam, A to Z details मैंने कोशिश करी है कवर करने की, बट फिर भी एक वीडियो में सारी चीजें नहीं समझ में आ सकती। मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर और भी आप लोगों के डाउट्स को क्लियर करूं, तो मेक श्योर आप अपने डाउट जरूर छोड़ देना कमेंट सेक्शन में, और हम प्रॉपर उस पर ऊपर काम करेंगे। मैंने डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को Higher Education Application का लिंक दे दिया है, डाउनलोड करके आप हमसे उसमें चैट सपोर्ट के थ्रू भी जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye, take care, thank you so much.